गर्मी के मौसम में parwal घर घर में बनता है। आज मेरी माँ के हाथ की बहुत स्पेशल तिल parwal की सूखी bhaji हम देखेंगे। वेरी सिंपल recipe जो राइस, रोटी, पराठा, पूरी सब कुछ के साथ जम जाएगा। हेलो दोस्तों, salt and turmeric channel में आप सभी का स्वागत है। तो पहले हम देख लेते हैं मैं parwal को कैसे काटी। देखिए, हम थोड़ा सा रख रहे हैं इसके स्किन को और थोड़ा बहुत निकाल दे रहे हैं, और जहाँ जहाँ पे हमारा स्किन रह गया है उसके ऊपर हम खुरच के ऊपर का लेयर हम निकाल देंगे इस तरह से। तो मैं दो parwal आपको दिखा दी कैसे मैं काट रही हूँ। फिर दोनों तरफ से हम इसको स्प्लिट डालेंगे इस तरह से, ताकि अंदर तक इसका जो टेस्ट है, मसाले का टेस्ट और तेल का जो अरोमा, वो सब कुछ अंदर घुस जाए। तो जिन लोगों के लिए ये बहुत कॉमन वेजिटेबल नहीं है, फॉर एग्जांपल साउथ इंडिया ये ज़्यादा मिलता नहीं है, तो मैं उन लोगों को दिखा रही हूँ। इस तरह से दिखता है और अंदर इस तरह से दिखता है, देखिए। और आपको मिले तो आप ज़रूर लीजिए, ये सुपरमार्केट्स वगैरह वगैरह ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स में भी ये मिल जाता है।
ये roasted peanuts को पील करना मैंडेटरी नहीं है, वो आपको करना है तो करिए बस।
इस तरह से आप इसको बना सकते हैं जैसे मैं दिखा रही हूँ। ये देखिए, मम्मी के हाथ में यहाँ स्टेन हो गया है, लेकिन छुरी से काटने से इतना स्टेन नहीं होता है। अभी हम मसाला बना लेते हैं। देखिए, हमने यहाँ पे तिल लिया है, काफ़ी ज़्यादा लिया है, 2 टेबलस्पून इस तरह 2-3 टेबलस्पून हमने लिया है। और हमने रोस्टेड जो peanuts लिया था उसको भी हम डाल रहे हैं।
मेरे पास कुछ सूखी हरी मिर्च थी, वो मैं डाल रही हूँ, और कुछ नॉर्मल हरी मिर्च हम डाल रहे हैं। आपको लग रहा होगा इतना सारा हरी मिर्च डाल रहे हैं, लेकिन कलकत्ते का जो हरी मिर्च है ना वो तीखा होता है, लेकिन पेट में जलन नहीं होता, तो हम थोड़ा ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो ये जो दरदरा पीसने वाला होगा इस तरह से होगा। इसमें अदरक टमाटर कुछ भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ज़्यादा सिंपल recipe है। तो अभी कुकिंग कर लेते हैं। मम्मी ने यहाँ पे तेल डाल दिया है। हम यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं। ये recipe मस्टर्ड ऑयल में बेस्ट बनता है, लेकिन आपको अगर पसंद नहीं है तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। जस्ट बी केयरफुल कि वो हेल्दी होना चाहिए, पाम ऑयल वगैरह यूज़ ना करें अपने डेली लाइफ में। तो उसमें हमने थोड़ा बहुत कलौंजी डाला था और तेल गरम होने के बाद हमने parwal डाल दिया। तो यहाँ पे मेन स्टेप जो है ना, इसको फ्राई करने का है। किस तरह से हम इसको फ्राई करते हैं। ये बॉईल बॉईल वाला हो जाने से ना बहुत गंदा होता है खाने में, मतलब पानी पकड़ लेता है अंदर, थोड़ा बॉईल बॉईल टाइप का हो जाता है, तो वो अच्छा नहीं लगता। थोड़ा फ्राई फ्राई होना चाहिए। तो इसको एकदम धीमे आंच में नहीं करना है फ्राई, थोड़ा मीडियम थोड़ा हाई इस तरह से होना चाहिए। कभी मीडियम कीजिए कभी हाई कीजिए, उस तरह से होना चाहिए। और ये होते होते ना थोड़ा बहुत कवर कर दीजिए, फिर उसको निकाल के थोड़ी देर के लिए इसको उलट पुलट के फ्राई कर लीजिए। इसके अंदर काफ़ी पानी होता है तो पानी को थोड़ा सा प्रेस कर कर के मम्मी निकाल रही है ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाए अंदर तक। और ये जो parwal के अंदर तक जो तेल जाता है ना, parwal का जो अंदर का गूदा होता है उसके वो जब तेल में फ्राई होता है ना, तेल के साथ मिलके उसका एक इतना अच्छा सा अरोमा आता है, खुशबू बहुत बड़ा, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। देखिए ये ब्राउन होना शुरू हो गया है, आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए इस तरह से। लेकिन आप ध्यान रखिए कि वो पानी पकड़ ना ले और पूरा बॉयल टाइप का ना हो जाए, ये अच्छे से फ्राई होना चाहिए बस। उलट पुलट के इसको थोड़ी देर के लिए कवर कीजिए और ज़्यादा देर के लिए खुला छोड़िए, कम टाइम के लिए कवर कीजिए। मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ और आपने देखा था पहले हमने इसमें हल्दी भी डाला था। तो हमारा parwal जो है वो गोल्डन ब्राउन हो गया है और अच्छे से वो अंदर से पक गया है। अभी जो मसाला हमने बनाया था तिल और peanuts का, मूंगफली का, वो हमने डाल दिया। देखिए इसको हम उलट पुलट के थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इस टाइम पे हमारा जो फ्लेम होगा वो मीडियम होगा, बहुत हाई नहीं होना है, नहीं तो हमारा जो ये मसाला है वो जलने का चांसेस है, वो आप देख के करना। अभी थोड़ा उलट पुलट के हम इसको पानी तो बिल्कुल ही नहीं देंगे इसमें, और टमाटर वगैरह कुछ भी ज़रूरत नहीं है, हम इसको कवर कर देंगे बस 2 से 3 मिनट के लिए। कवर करके हम मीडियम फ्लेम में हम पकाएंगे और फिर उसको का ऑफ करने के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। देखिए ये बिल्कुल रेडी हो गया है इन नो टाइम। अभी शुरू किया था और अभी हमारा ये रेसिपी रेडी हो गया है। आप इसको travelling में लेके जा सकते हैं, टिफ़िन में, बच्चों के टिफ़िन में डाल सकते हैं, या आप ऑफिस जा रहे हैं तो तभी आप ले सकते हैं। और ये काफ़ी दिन तक, 2 दिन तक रह ही जाता है क्योंकि ये जस्ट फ्राई किया हुआ है और सूखा मसाला है इसके अंदर।
आप इसको चावल, रोटी, पूरी, पराठा किसी के साथ भी अच्छे से खा सकते हैं। बहुत ही डिलीशियस होता है। जिस दिन मम्मी ने ये बनाया था तो हम सभी एकदम
विद इन नो टाइम ख़त्म कर दिए इसको। मैं तो खाना शुरू करने से पहले ही मैं इसको एक एक उठा उठा के खा ली। वैसे भी ये सब्जी मेरा बिल्कुल फेवरेट है, फेवरेट मतलब फेवरेट। मैं जब भी मम्मी पापा के घर पे जाती हूँ तो पापा हमेशा ये खोज खोज के मेरे लिए लेके आते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। पर ये सब्जी आप ज़रूर बनाइएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत ही टाइम सेविंग है। तो आप बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। Thank you for watching.